हेलो और वेलकम बैक गाईज आपने ट्यूनिन किया है स्टूडेंट अपडेट और गाईज आज की वीडियो में हम बात करेंगे एरपोर्ट एफ इंडिया रिकूट्मेंट 2020 जो आपस के बारे में जनिके स्टार्टिंग की आपकी जो पे है वो यहाँ पर 40,000 रहने वाली है तो आज की इस वीडियो में हम कंप्ली डिसकस करके बताने वाले हैं कि टोटल कितनी विगैंसिया आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी आपके फार्म जो वो कब तक लगते रहेंगे और गाईज हम यह भी डिसकस करेंगे कि आपकी लास्ट डेट कब है तो गाईज वीडियो में आप अंड तक बने रहें वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपार्टेंट रहने वाली है वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि अगर आप चैनल पर पहली वार बिजिट कर रहें तो चैनल को जरूट सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को जरूट प्रेस करें ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक टाइम पर नहीं होनी चाहिए तो गाइस यहाँ पर जो बात करें आपकी एज की तो यहाँ पर आपकी एज जो है 32 से कम होनी चाहिए यहाँ पर आप देख पाने हैं अगर आप नेंजर की पोस्ट के लिए अपलाई करते हैं तो 32 से आपकी कम एज होनी चाहिए अगर आप जुनियर ए certificate है, तो आपको यहाँ पर 5 year की relaxation देखने को मिलेगी, और यहाँ पर अगर आप OVC category से आदें तो यहाँ पर आपको 3 year की relaxation देखने को मिलेगी, तो guys यहाँ पर आपको relaxation भी देखने को मिलेगी, ज neces maximum age limit है, उसके साथ एड़ करके यहाँ पर अगर आपकी जादा भी 32 से तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको कितनी relaxation देखने को मिल रही है तो यहाँ पर जितनी वे आपको 3 year की अगर देखने को मिलती है तो यहाँ पर जो है आपकी 35 से कम होने चाहिए अगर आप manager की post के लिए apply करते हैं तो यहाँ पर आपको अगर 30 3 year की relaxation देखने को मिलती है तो यहाँ पर आप 30 year से कम होने चाहिए आपकी इस तो guys अब हम बात करेंगे कि आपके जो farm में वो कब से start हुए तो guys यहाँ पर आप देख पारें आपके farm जो है वो यहाँ पर open हो चुके है यहाँ पर 15 December से आपके farm जो है वो लगना start हो चुके और यहाँ पर जो last date रहने वाली है वो 14 January 2020 रहने वाली जानी के 2021 रहने वाली जानी के यहाँ पर 2020 में आपकी जो farm वो है start हो चुके है 15 December से और यहाँ पर January 14 2021 तक आपकी जो farm में वे लगते रहेंगे और guys यहाँ पर बात करें आपकी जो date exam की जो tentative date होती है जो आपका online exam होगा फिर आपकी selection होगी तो यहाँ पर जो है यह आपको जब अपना farm field करेंगे तब आपको यह पता नहीं होगा कि आपकी जो exam है वो कब होगा यह बाद में आपको जो है इन farm कर दिये जाएगा A.A.I की official website में जानि कि Airports Authority of India की जो official website है यहाँ पर अपना farm field करेंगे वहाँ पर जो है कुछ समय के बाद आपको बता दिये जाएगा कि आपका जो आपका exam है वो कब होगा तो guys अब हम बात करते हैं कि आपकी जो pay scale है वो कितना रहने वाली है तो guys सबसे पहले हम बात करेंगे कि manager की post जो है उसके लिए आपर आपका पेस के लिए वो 60,000 guys 64,000 से आपका जो starting pay रहने वाली है यह बढ़कर आपकी जो है one leg 80,000 तक जा सकती है और guys बात करें junior executive की जो यहाँ पर post जो है आपकी जो pay scale यह starting जो है आपकी यहाँ पर 40,000 रहने वाली है और यहाँ बढ़कर आपकी one leg 40,000 तो जा सकती है तो guys यहाँ पर जो है आप अगर इस post के लिए apply करना चाहते हैं तो यहाँ पर apply कर सकते हैं तो guys अब बात करेंगे कि आपकी total कितनी posters आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी तो guys सबसे पहले हम बात करते हैं जो manager की post है तो guys यहाँ पर manager की post जो यह दो तरह क पोस्टेस आपको देखने को मिलेंगी यानि कि जो fire services में और यहां पर दूसरी जो है technical में manager की पोस्ट देखने को मिलेंगी तो यहां पर जो है आपके पास five year का के पास b.tech है fire engineering में या फिर mechanical engineering में या फिर atom mobile engineering में तो आप इस पोस्ट के लिए apply कर सकते हैं गाइस दूसरी पोस्ट की बात करें तो यहां पर आपको बिल्कुल भी experience से नहीं चाहिए यहां पर जो है यह आपको junior executive की पोस्ट देखने को मिलेंगी और यहां पर जो है आपके पास science में b.se होनी चाहिए physics और mathematics आपका होना जरूरी है यहां पर guys आप यहां पर देख पारें जो junior executive की पोस्ट है air traffic control की यह आपको यहां पर आपके पास bachelor degree होनी चाहिए three year की science में जिसको यहां पर b.se बोलते हैं और यहां पर आपके पास physics होना जरूरी है ठीक है mathematics और physics होना जरूरी है और guys बात करें इसमें experience की जो है बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आपको experience नहीं चाहिए इन posters के लिए guys दूसरी बात करें तो यहां पर आपके पास जो है जो junior executive airport operation में यहां पर जो है आपको 83 posters देखने को मिलें और guys यहां पर junior executive जो air traffic control की जो posters यह 264 posters है तो यहां पर executive जो airport operation में posters देखने को मिलेंगी इसमें आपके पास science में यहां प junior executive की technical में देखने को मिलेंगी तो यहां पर guys बात करें आपकी qualification की तो यहां पर जो है इसमें भी आपका कोई भी experience नहीं चाहिए सिर्फ आपके पास B.E. होनी चाहिए यहां फिर B.Tech.Degree होनी चाहिए तो mobile में हो यहां फिर mechanical में हो आप इस posters के लिए apply कर सकते हैं तो सबसे इस वीडियो को share जूरूट करें ताकि दूसरों की भी help उसके thanks for watching